हेलो दोस्तों, मैं विवेक, आपका V.PARIHAR INDIA में स्वागत है। तो चलिए आज Formsofmarket स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो इसमें हम जो डिस्कस करेंगे वो देखते हैं हम क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो देखो, सबसे पहले हम मार्केट की डेफिनेशन देखेंगे, मार्केट होता क्या है, ठीक है। इसके बाद हम आगे फर्दर चलेंगे। तो सबसे पहले देखो मार्केट क्या है। अभी हमने लेमैन लैंग्वेज में हमने पढ़ा था कि मार्केट कोई प्लेस है, कोई जगह हो सकती है, कोई रीज़न हो सकता है, ठीक है। तो आज हम पढ़ते हैं, देखो the term market refers to a necessary to a place but always to a commodity. देखो ज़रूरी नहीं कि जो मार्केट वही है जहाँ पर कोई एरिया हो या कोई प्लेस है। मार्केट होने के लिए देखो बायर और सेलर का, या मतलब ख़रीदने वाले का और बेचने वाले का, दो लोगों का होना ज़रूरी है, या डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जहाँ पर एक्सचेंज होता है, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं, मार्केट बोलते हैं, ठीक है। ये छोटी सी डेफिनेशन होती है। मार्केट कुछ भी हो सकती है, कोई बाज़ार हो सकता है जहाँ पर मतलब ज़रूरी नहीं कि लो-, दो लोग एक्सचेंज करने वाले होना कंपलसरी है, ठीक है। जैसे ऑनलाइन बिजनेस हो गया आज के डेट में, ठीक है, अमेज़ोन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, तो वो एक मार्केट ही तो है, वहाँ पर बायर बेचने वाला भी है और ख़रीदने वाला भी है, ठीक है। तो वो सब ऐसी चीज़ें जो होती हैं वो मार्केट में आती हैं। देखो ये जो सेकंड पॉइंट लिखा है कि मार्केट में देखो गुड्स एंड सर्विसेज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और दूसरा पॉइंट बायर और सेलर होना चाहिए अगर कोई भी मार्केट होती है तो, ठीक है। एंड then further चलते हैं तो देखते हैं मार्केट कितने तरीके की होती है। तो देखो बेसिकली दो पार्ट में कैटेगराइज किया गया है, एक Perfect Competition में and then second is imperfect competition. तो देखो Perfect Competition के अंदर जो मार्केट है वो सिर्फ Perfect Competition होती है, and then imperfect competition market में first is monopoly and second जो है वो monopolistic competition and then third जो है वो Oligopoly है, ठीक है। अब देखो हर, अ, वीडियो में हम छोटी-छोटी पार्ट्स में इसको डिवाइड कर देंगे। इस वीडियो में सिर्फ मैं आपसे Perfect Competition डिस्कस करूंगा। इसके बाद, अ, इंडिविजुअली हर, अ, छोटी-छोटी वीडियोस में हम इसको डिस्कस करने वाले हैं, जिससे कि हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर होता रहे और बहुत आराम से हम चीज़ें सीख सकें। तो अगर भैया चैनल में आए हो ना तो यार पूरी वीडियो देख के जाना, ठीक है ना। और जो नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर लो, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, आगे देखते हैं Perfect Competition क्या होता है, उसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। तो देखो Perfect Competition का मतलब क्या होता है। Perfect Competition का मतलब ये होता है जहाँ पर large number of buyers and sellers होते हैं, मतलब बहुत सारे खरीदने वाले हैं और बहुत सारे लोग बेचने वाले हैं। लेकिन देखो Perfect Competition market में जो है वो प्रोडक्ट जो है वो होमोजीनियस इन नेचर होता है। होमोजीनियस का मतलब समझते हो, टेंथ क्लास में पढ़ा था हम लोगों ने। और इसके बाद जब हमने इलेवन ट्वेल्थ करी थी तब भी हमने पढ़ा था। होमोजीनस का मतलब सेम होता है, ठीक है, सेम साइज़ का, सेम क्वालिटी समथिंग, तो सारी चीज़ें जो हैं सिमिलर टाइप के प्रोडक्ट्स ये लोग जो हैं perfectcompetitionmarket में डील करते हैं। और जो यहाँ का देखो Perfect Competition का जो डिमांड कर्व है ना वो परफेक्टली इलास्टिक होता है। परफेक्टली इलास्टिक का मतलब क्या होता है कि इस मार्केट में ना प्राइस कभी चेंज नहीं होता। इफ़ इन केस अगर गलती से भी थोड़ा सा भी प्राइस चेंज हो गया ना तो क्वांटिटी डिमांडेड में बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता है। फॉर एग्जांपल सपोज करो, पहली बात तो ये मार्केट जो है आज के वर्ल्ड में ना वो एग्जिस्ट नहीं करती है, ठीक है। आज तो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव मार्केट है, ठीक है, तो यहाँ perfectly perfect competition market exist नहीं करती कि होमोजीनियस प्रोडक्ट ही अवेलेबल है, यहाँ तो क्लोज सब्सटीट्यूट्स अवेलेबल है करंट मार्केट में, ठीक है। तो इसका अगर हम ले perfectlyElasticdemand की अगर एग्जांपल ले ले Perfect Competition में, तो मान लो जैसे वेजिटेबल मार्केट हो गई, ठीक है, हम कभी मार्केट जाते हैं तो अगर पोटैटो का रेट चल रहा है टेन रुपीज़ किलो के रेट पे, तो आपको पूरे मार्केट में क्या टेन रुपीज़ ही मिलता है, ठीक है। इफ़ इन केस अगर कोई भी एक बंदा जाके वहाँ आठ रुपये बेचने लग जाता है, ठीक है, तो क्या हो जाता है, थोड़ा सा दो रुपये का प्राइस चेंज हुआ और डिमांड क्या है पूरी तरीके से हाँ जो है लिमिटलेस हो जाती है। सारे लोग हाँ दूसरे लोगों से ख़रीदना छोड़ के आपसे ही परचेज़ करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ड्रास्टिकली चेंज हो जाती है डिमांड। तो चलो आगे चलते हैं, इसके फीचर्स देख लेते हैं Perfect Competition के क्या हैं। तो फर्स्ट जो मैंने आपको बताया था, सबसे पहले large number of buyers and sellers होते हैं। तो इस मार्केट में जो है ना वो बायर्स एंड सेलर बहुत ज़्यादा होते हैं, खरीदने और बेचने वाले बहुत ज़्यादा लोग होते हैं। इट इज़ देखो न्यूमेरिकली एक्सप्रेस करना और इजीली काउंट नहीं किए जा सकते हैं, ठीक है। इसे इसी ये बिल्कुल नॉर्मल लैंग्वेज में मैंने इसको लिख दिया है जिससे कि हम चीज़ों को समझ सकें। एंड then second देखो जो मैंने आपको बताया था होमोजीनस प्रोडक्ट, यहाँ पर इस मार्केट में जो प्रोडक्ट है वो होमोजीनस होता है, सेम साइज़ के, same colour, quality, labelling, packaging सब एक जैसे है। अब सपोज करो यहाँ पर लेबलिंग पैकेजिंग की बात क्या करते हैं, सपोज करो वेजिटेबल मार्केट है, ठीक है। अब यहाँ पर प्रोडक्ट जो है सबके पास पोटैटो तो सेम ही मिलेगा, ओनियन सेम ही मिलेगी, ठीक है, चाहे आप कहीं भी चले जाओ, ठीक है, तो आपको सेम तरीके के ही तो प्रोडक्ट मिलने वाले हैं। तो जब प्रोडक्ट डिफ्रेंशिएशन ही यहाँ पर नहीं है तो प्रोडक्ट तो होमोजीनस इन नेचर ही होगा, ठीक है। ये बात तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। आप वेजिटेबल मार्केट या वेजिटेबल का एग्जांपल बहुत अच्छे से ले सकते हैं और Perfect Competition को अंडरस्टैंड कर सकते हैं। देन सेकेंड पॉइंट देखो, फ्री एंट्री एंड एग्जिट। अब यहाँ पर देखो कि मार्केट में आपको कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप जाओ, आप अपनी जो है वेजिटेबल्स कहीं पे भी मार्केट में लगा लो और जब मर्जी, लेकिन हाँ प्राइस आपको मार्केट के हिसाब से ही सेट करना होता है। जब आपका मन करे जब आप लगाओ, जब आपका मन करे आप वहाँ से हट सकते हैं, आपको कोई भी रोकने वाला नहीं होता। तो Perfect Competitionmarket में जो होता है ना वो free and entry and exit होता है, ये बात समझ आ गई। एंड then Perfect knowledge of the perfect knowledge होता है प्रोडक्ट के बारे में जो है कस्टमर को और जो सेलर होता है उसको भी। अब देखो ये कैसे होता है। अब एक बात बताओ, अगर कोई भी बंदा सेम ही प्रोडक्ट को मार्केट में सेल कर रहा है, पूरी मार्केट में सेम ही प्रोडक्ट सेल हो रहा है, ठीक है, तो अगर सेल होगा तो बाहर बेचने वाला भी सब जानता है कि अगर पोटैटो सेल हो रहा है तो हर जगह ये दस रुपये किलो के हिसाब से के हिसाब से ही सेल हो रहा है, ठीक है, तो उसको भी परफेक्टली पता है। और इसके बाद जो हाँ बायर है वो परचेज़ करने जाएगा तो एक जगह भी पूछेगा और कितनी भी दुकानों में पूछेगा, उसे रेट अगर जो है वो प्राइस जो है उसे सेम मिलेगा क्वांटिटी के बेसिस पे, तो उसे भी नॉलेज है कि हाँ पर्टिकुलर प्रोडक्ट जो है वो इसी भी रेट पे मिल रहा है, ठीक है। तो परफेक्ट नॉलेज किसको होती है, बायर को भी होती है और सेलर को भी होती है इन perfect competition market में, ठीक है। इसके बाद देखो यही बात है। देन सेकंड पॉइंट देखो सेलिंग कॉस्ट। अब देखो Perfect Competition में सेलिंग कॉस्ट तो नीली होती है, ऑब्वियस सी बात है। आपने कभी देखा है कि किसी वेजिटेबल वाले ने, अगर कोई रेडी वाला है, ठीक है, स्टेक होल्डर्स हैं, वो क्या करते हैं, होकर्स हैं, सॉरी, जो होकर्स होते हैं वो क्या करते हैं, वो बेसिकली कहीं भी आ, अपनी ठेली लगा लेते हैं और सेल करना स्टार्ट कर देते हैं। वो कभी एडवर्टाइजमेंट करते हैं कि भाई आके ख़रीद लो, या कोई होर्डिंग लगा दी बाहर, ठीक है, ऐसा तो कभी नहीं होता। तो उनकी सेलिंग कॉस्ट जो होती है Perfect Competition में जो होता है वो बिल्कुल नील हो जाती है, ठीक है। ये कोई भी प्रमोशन में, एडवर्टाइजमेंट में खर्च नहीं करते हैं। अब देखो price determination की बात कर लेते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है price determination perfect competition के अंदर। तो देखो प्राइस जो सेट करती है ना वो मार्केट सेट करती है और इंडस्ट्री प्राइस सेट करती है, और जो फर्म है वो प्राइस को आ, देखो industry is a price maker and firm is a price taker. तो इंडस्ट्री जो है वो प्राइस बनाती है और जो फर्म्स होती हैं वो छोटे छोटे मान लो रेडी वाले जो सब्जी वाले हैं वो सब उस प्राइस को आ, क्या करते हैं, एग्जॉस्ट करते हैं और उसी हिसाब से उसको सेल करते हैं। अब सपोज करो कि सुबह मॉर्निंग में सभी लोग सब्जियां लेके आते हैं मार्केट में, ठीक है, फिर वो लोग डिस्कस करते हैं कि आज हम पर्टिकुलर प्रोडक्ट को इसी रेट पे बेचेंगे, तो सभी मार्केट में वहाँ पर आसपास की मार्केट में क्या होता है, सब सेम प्राइस पे सेल कर रहे होते हैं प्रोडक्ट को, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि सारी मार्केट सेम प्रोडक्ट सेल कर रही है सेम प्राइस पे। तो किसने प्राइस सेट करा, एक आ, पूरी मार्केट ने सेट करा, किसी एक इंडिविजुअल बंदे ने प्राइस को नहीं सेट करा। और जो भी उसको सेल करेगा वहाँ पर कोई नया भी बंदा जाएगा तो वो मार्केट के हिसाब से ही प्रोडक्ट को सेल कर सकता है। अगर इफ इन केस वो मार्केट की बात को नहीं मानता तो उसको वहाँ से साइड कर दिया जाएगा और वो मार्केट का पार्ट नहीं होता है, ठीक है। तो price determination में ध्यान रखना कि industry is a price maker and firm is a price taker, ठीक है। ये बात होती है क्योंकि यहाँ पर फ्री सप्लाई और फ्री डिमांड होती है, कोई किसी को रोक नहीं सकता है, ठीक है। एंड then इसके बाद देखो अगर शेप की बात कर लेते हैं A R and M R curve की, तो A R and M R curve यहाँ पे आप न्यूमेरिकल देख पा रहे होगे छोटा सा। तो देखो क्या होता है, अगर कोई भी प्रोडक्ट का प्राइस सिमिलर है, ठीक है, तो क्या होता है जो टोटल रेवेन्यू होता है वो कांस्टेंट रेट पे इंक्रीज होता है। अगर कांस्टेंट रेट पे इंक्रीज होगा तो जो टी आर का डिफरेंस होता है वो एम आर होता है। तो अगर टी आर का डिफरेंस ए आर और एम आर होगा तो देखो अगर कांस्टेंट रेट में होगा तो कांस्टेंट रेट में ये भी इंक्रीज मतलब कांस्टेंट रहेंगे। अगर टेन का चेंजेस आ रहा है तो हर बार टेन के ही चेंजेस आ रहे हैं। तो याद रखेंगे कि perfect competition में ए आर और एम आर कर्व जो होता है वो क्या होता है, बिल्कुल कांस्टेंट होता है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस होता है। ये डायग्राम में आप देख पा रहे होंगे। बस इसमें इतना ही था, बस सफिशिएंट है, इतना लिख देते हैं। Thank you very much video देखने के लिए भाई।